हेलो फ्रेंट्स कहीं साब सभी दोस्तो जैसे कि आप जानते हैं टोकियो में उलमिक चल रहा ऑद इसमें अभी तक इंडियन टीम कुछ ज़ए खास परफॉर्बेंस नहीं देखा पा protests नहीं कर पारे ती वहीं एक गोल्ड के शुर्बात हो गई है और वह भी प्रण्स मैं आपको बताओं सलमान खान बॉलीवूट के मेगा इस्टास सलमान खान ने निरच चौपर को बदाई देटे वह टूट के आप प्रण्स के आप इंडिया के लिए medal लेके आए इससे बरी बात जो कुछ होई नहीं सकती इससे पहले सलमान खान ने मीरा भाई चारू को भी congratulation कहा था उनको भी बदाई दिया था कि वो भी heavy weight lifting में bronze medal लेके आए थे वैसे तो chance था gold लाने का बट ऐसा नहीं हुआ unfortunately जो है उनके opposition वाले player ने बाजी खेल दिया बाजी प्लेट दिया और जिसकी वज़े से जो मीरा भाई चारू को सिर्फ bronze medal मिला बट सलमान खान ने वहाँ पे भी उनको motivate किया वहाँ पे भी उनके होसला को आगे बराया कि भाई तुम जो है ब्रोंज लेके आए लेकिन आए तो सही कुछ लाए तो सही और वूपर से तुम के women जो कि किसी women के लिए जो इतना struggle करना इतना मेहनत करना जो असान नहीं होता है और फिर भी जो है तुम जो है एक मैडल लेके आए वो भी इंडिया के नाम इससे जो पूरी तरह से पूरूफ होता है कि सलमान भाई भी जो है उलिम्पिक से बने हुए है उलिम्पिक के टच में यह भी जो है इंडिया के दुवारा खेले गए हर एक प्लेयर का गेम देखते हैं और फिर जैसे यह अच्छा बात कर दिये उसनों मैडल लाने की वह भी इंडिया के लिए अब देखते हैं नीरत चोपरा के बाद वह कौन सा चैरा होता है जो इंडिया के लिए दूसरा यानि के सेकंड गोल्ड मैडल लेके आता है तो फ्रेंस बने रहे ना मेरे चैनल पर फ्रेंस पलपल की खबर जो तो फ्रेंस मिलता हूं नाज वीडियो में नए कि यूटाब एक तब तक के लिए बाई बाई टेक केर